अगर आप लॉंग डिस्टेंस ट्यावल करते हैं तो आपको अच्छे हलमेंट के साथ साथ राइडिंग जैकेट भी जरूरी है अगर यह विडियो में आज आपको बताने वाला हो कि राइडिंग जरूर करना यह वीडियो में आज आपको बताने वाला हो कि हैं यह विडियो के अपर है टू यह विडियो फूरा मैं इसके पहले मैंने और वीडियो शूर की ऑखोमेट के बारे मैं तो आय बटन में लिंक आता होगा तो यह जो हेलमेट और आज जो में जैकेट के बारे में बात करने वाला वो मैंने अपने लास्ट राइट पर पहनी थी और उसका भी वीडियो आई बटन में होगा तो यह वीडियो के बाद वो वीडियो ज़रूर देखना तो दिस इस राइनोक्स का एर जीटी वर्जिन टू जैकेट तो दिस नॉट पॉंसर वीडियो कुछ ऐसी पैकिल में आता है इसी प्लास्टिक में आदे पर मैंने इसको कवर बना ली इसका जुगाड़ आप अधियो को दिस राइनोक्स का एर जीटी वर्जिन टू जैकेट बाइद नॉट पॉंसर यह मैंने अपने कुछ के पैसे से खरीदा है इसको खरीदे बहुत टाइम हो गया इसमें यह तो यह जो जैकेट है यह फुली मेश 3D मेश जैकेट है और इसमें काफी अच्छा वेंडिलेशन है यह मैंने अपने राइट पे पहनाता थोड़ा गर्मी में मैंने पहनाता तो काफी अच्छा वेंडिलेशन आता है जब आप अंदर गो होते तो इसका जो टेक्स्टाइल है वो 600DU polyester से बना हुआ है काफी अच्छा मटेरियल है तो इस जैकेट में बैक प सफ्ट होता है काफी सॉफ्ट है पर इंपक्ट पर हाड हो जाते हैं जैकेट मैंने खरीदा था राइनॉक्स के वेबसाइट से 5750 पकड़ लो 6000 का मैंने खरीदा था यहां पर कॉलर में यहां पर यह जो आप देखरें कॉलर में है विस दिया है मैं ग्रोफाइबर क्लॉट टाइप दिया है ताकि आपके नेक पर कुछ इछ ना हो यहां पर आपको राइनॉक्स का ब्राइंडिंग मिलता है यहां पर ils इस पेंगाते हूं सुल्ट से करके में चु Simmons निपने मैं तो यह जैएक इस सदीप लग रहे हैं यहां पे फुल्ली मेश है यहां फे रॉन ऊस्कु लोगम है या रिफिलेक्टर şe यह यहां पे अल्बॉप ट्रीक्टर व्हें शॉल्डर प्रोटेक्टर से ही यहां यह यां पे पीछे यह पीछे से कुछ ऐसा दिख रहे हैं पीछे आपको आगे से ऐसा दिख रहे हैं और आपको यहांपे एजस करने के इस ट्रैप्स मिल जाते हैं आपको टाइड रखना यह थोड़ा लूस रखना अपने हिसाब से रख सकते हो यह जो आपको यह इसका back protector है इसमें आपको यहां पर pocket मिलता है यह open करके आप निकाल सकते हो wash करने के लिए आप यह इसको निकाल सकते हो यहां पर pockets है safe tech का level to armor है आप ऐसे दबाओगे तो थोड़ा soft लगेगा जब इंपेक्ट होते है तो यह hard हो जाता है आप राइड करते हो तो जैकेट काफी हलका लगता है पीट के उपर आपको लगता है बैक प्रोटेक्टर है तो थोड़ा वेट लगेगा तो ऐसा कुछ हेवी नहीं लगता है काफी अच्छा वेंटेलेशन भी आता है अगर आप लॉंग डिस्टेंस ट्रैवल करते हैं तो आपको अच्छे हलमेंट के साथ साथ राइडिंग जैकेट भी ज़रूरी हो अगर आपको इनकेस एक्सिडेंट होता है तो यह आपको तो यह जैकेट आपको प्रोटेक्ट करें इंजरी से यहां पर जो है आपको एक जि लगा इस जैकेट के अंदर लाइनर्स आते हैं तो यहां पर दो जिप लग दिख रहे हैं यहां पर दो दो लाइनर एक रेन लाइनर और एक विंटर लाइनर अटाइच हो जाता है यह है रेन लाइनर यह जैकेट का और यह जो है विंटर लाइनर है यह विंटर लाइनर र तो यह दो लाइनर आप इसके अंदर लगा सकते पारिश में आप जैकेट के ऊपर रेन कोट पेने ताकि जैकेट गिला नहों और पानी यह मैश है तो पानी इसके अंदर जा सकते हैं कर देस्ट फर दिस विडियो अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगता तो दू कंसिडिए की इस बिडिएं अन्रों।